बाइस डिसंबर डोगरी मानेता दिवस के उपर जो हमको मौका मिला स्वरगी अटल ब्यारी वाजपाई जी की केंदर में जब सरकार थी उस समय डोगरी को एड़ स्चेडूल में लाया गया तब से बाइस डिसंबर डोगरी मानेता दिवस के रूप में मनाया जाता है पिछली बार भारती जंता युवा मोर्चा ने डोगर्दा मान करके कारकरम प्रारंब किया था जो यहां के लोकल कलाकार है जो डोगरी का मान समान बढ़ाने के लिए अपने जीवन का बड़ा बहुमुल्ले समय देते हैं ऐसे यंग एचीवर्स जो हैं जो राष्टी अंतराष्टी स्तर के ओपर जब्मु का डोगरों का मान समान बढ़ाते हैं और ऐसे नौजवानों को प्रोथसाहित करने के लिए एक फेलिसिस्टेशन प्रोग्राम जो इस बार हम 22 दिसंबर को बहु प्लाजा में दोपहर दो बजे से चलाएंगे शाम पांच बजे तक तो सभी से आग्र है मेरा कि आप सब ऐसे नौजवानों की प्रस्तुतियां ऐसे नौजवानों को प्रोथसाहन करने के लिए उनको और शाबाशी देने के लिए जरूर उपस्तित रहें इस कारेक्रम में जम्मू कश्मीर की और जम्मू विशेश की विशेशकर जो महत्पून शक्सिते हैं पदम श्री हैं वो इस कारेक्रम में ऐसे नौजवानों को प्रोथसाहित करने के लिए रहेंगे वहीं पर भारती जनता पार्टी का जो शीर्ष नेत्रोतो है यहां के हमारे मानिय प्रदेश अदक श्री रविंदर रहना जी भी इस कारेक्रम में रहने वाले हैं और भारती जनता पार्टी के वरिश्ट नेता रहेंगे तो सभी जम्मू वासियों से सभी डुगर वासियों से मेरा करबद हाथ जोड करके निवेदन है कि आप भी इस कारेक्रम में बड़ी संख्या में रहें ताकि ऐसे नौजवानों को ओत प्रोथाहन मिलें करके सभी नौजवानों को प्रोथाहित भी करेंगी और इस कारेक्रम के मुख्यतिती के रूप में भारती जन्ता रहने वाले हैं आप सबके माध्यम से में 22 दिसम्बर दो बजे बाहु प्लाजा में आकर के सभी नौजवानों का प्रोथाहन आगे बढ़ने में जिस तरीके से सहीयोग कर सकते हैं वो करें ताकि हैसूस करें और ऐसे नौजवानों को और आगे 22 दिसम्बर दोगरी मानेता दिवस के उपर जो हमको मोका मिला स्वरगी अटल ब्यारी वाजपाई जी की केंदर में जब सरकार थी उस समय दोगरी को एड़ सेडिूल में लाया गया तब से 22 दिसम्बर दोगरी मानेता दिवस के रूप में मनाया जाता है पिछली बार भारती जंता युवा मोर्चा ने डोगरदा मान करके कारकरम प्रारंब किया था जो यहां के लोकल कलाकार हैं जो डोगरी का मान समान बढ़ाने के लिए अपने जीवन का बड़ा बहुमुल्ले समय देते हैं ऐसे यंग एचीवर जो हैं जो राष्टी अंतराष्टी स्तर के ओपर जब्मु का डोगरों का मान समान बढ़ाते हैं और ऐसे नौजवानों को प्रोथसाहित करने के लिए एक फेलिसिस्टेशन प्रोग्राम जो इस बार हम 22 दिसंबर को बहु प्लाजा में दोपहर दो बजे से चलाएंगे शाम पांच बजे तक तो सभी से आग्र है मेरा कि आप सब ऐसे नौजवानों की प्रस्तुतियां ऐसे नौजवानों को प्रोथसाहन करने के लिए उनको और शाबाशी देने के लिए जरूर उपस्थित रहें इस कारेक्रम में जम्मू कश्मीर की और जम्मू विशेश की विशेशकर जो महत्वपून शक्सिते हैं पदम श्री हैं वो इस कारेक्रम में ऐसे नौजवानों को प्रोथसाहित करने के लिए रहेंगे भारती जन्ता पार्टी का जो शीर्च नेतरों तो है यहाँ के हमारे मानीय प्रदेश अदक श्री रविंडर रहना जिबी इस कारेक्रम में रहने वाले हैं और भारती जन्ता पार्टी के वरिश्ट नेता रहेंगे तो सभी जम्मू वासियों से सभी डुगर वासियों से मेरा करबद हाथ जोड़कर के निवेदन है कि आप भी इस कारिक्रम में बड़ी संख्या में रहें ताकि ऐसे नोजवानों को ओत प्रोथाहन मिलें बहुत बहुत धन्यवाद